दोस्तों आप सभी ने साल 2003 में आई तेरे नाम तो देखी ही होगी जो कि एक सूपर हिट मूवी थी जिसमें हमें निरजरा के रूप में एक खुबसूरत अभिनेतरी दिखाई दी थी जिन्होंने अपनी अदाएगी और आक्टिंग से दर्शकों को अपना दिवाना बना लि अभिनेतरी कहां हैं क्या करती हैं और कैसी दिखाई देती हैं अगर आप भी इनी सब सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के आंध तक बने रहें साथ ही इस खुबसूरत सी अभिनेतरी के लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भू अभिनेतरी भूमिका चावला का जन्म 21 अगस्त 1978 को नई दिल्ली की एक पंजाबी फैमली में हुआ था जिसके चलते इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई वही से ही पूरी की थी वही अगर बात की जाए इनके एक्टिंग करियर के बारे में तो आपको बता दें कि इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात साउथ की फिल्म युवाकुडो से की थी जो की साल 2000 में रिलीज हुई थी जिसमें इनके अभिने को दर्शकों द्वारा और कई डायरेक्टर्स द्वारा काफी जादा पसंद किया गया था जिसके बाद इन्हें कई सारी फिल्में तेरे नाम फिल्म से जिसमें ये एक सीधी साधी ब्रामण लड़की के किरदार में नजर आई थी जिसमें इनका लुक काफी जादा सिंपल था जिनके इस सादगी भरे अंदाज के दर्शक मूरीद हो गए थे और इन्होंने अपने इसी सादगी भरे अंदाज से दर्शको लगाए बीच की मांग किये सिंपल सी चोटी बनाए हुए सिंपल मेकप के साथ बहुत ही साधारन से सूट पहने हुए सिंपल अवतार में नजर आई थी तो आज ये 43 साल की हो चुकी है और अपने फिल्म के लुक से काफी जादा डिफरेंट नजर आती है ये आज फिल्म स जादतर सूट पहने हुए दिखाई दी थी वहीं अपने रियल लाइफ में ये साड़ी, सूट, शौट ड्रेसिस, सभी तरह के ड्रेसिस कैरी करते हुए नजर आती हैं बात की जाए इनकी निजी जिन्दगी के बारे में तो आपको बता दें कि इन्होंने साल 2007 में अपने लॉंग टाइम बॉइफरेंड भरत ठाकुर से शादी की है जो की पेशे से एक योगा टीचर है जिनसे ये बेहद प्यार करती हैं साथ ही आज उनसे इनका एक बेटा भी है जिसका जन्म साल 2014 में हुआ है और जिनसे ये बेहद ही प्यार करती हैं अंत में आपको बता दें क कि आज भी इन्होंने अपने अभिने करियर को जारी रखा हुआ है जिसमें ये अभी साल 2021 में आई तेलगू मूवी इंदे मा कथा में नजर आई थी तो दोस्तों आपको अभिने इतरी भूमी का चावला के आज से रूबरू होकर कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक में कमेंट करके हमें जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही और दिल्चस्प खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले